Hello guys, welcome back. First of all, thank you so much for the response of my last videos. Uh, हम लोग लास्ट option ये option के ऊपर हम लोग दो वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं। पहला जो वीडियो था उसमें हम लोग option के बारे में डिटेल्स में बात किए थे, ये option pricing कैसे कैलकुलेट होता है वो भी बात किए थे, in the money, out of the money, at the money वो सब क्या होता है वो भी डिटेल्स में बोले थे। और फिर जो option pricing कैसे कैलकुलेट होता है उसका जो कंपोनेंट्स ये सब है ये भी डिटेल्स में बोला था मैंने। उसके बाद black-scholes-merton model में कैसे कैलकुलेट होता है, option pricing कैसे होता है, और फिर जाके हम लोग सेकेंड वीडियो में हम ये देखे थे कि ये जो Python coding for black-scholes-merton model वो क्या होता है, कैसे कैलकुलेट होता है, ये सब ये सब हम लोग देख चुके हैं। इनफैक्ट हम लोग ये भी जाके चेक किए थे कि जो black-scholes-merton model में हम लोग option pricing कैलकुलेट करते हैं इधर, ये जाके हम लोग जीरोधा के वेबसाइट में भी चेक किए थे और वो एग्जैक्टली मैच हो रहा था option PRICE. और सेम जाके हम option chain जो होता है NSE की वेबसाइट में वो भी देखे थे option PRICE, वो भी एग्जैक्टली मैच हो रहा था। सो बेसिकली हम लोग का जो option PRICE हम लोग black-scholes-merton model में कैलकुलेट किए थे python के थ्रू, वो जीरोधा के वेबसाइट में जाके मैच हो गया था और वो जाके option chain में यहाँ पे जाके भी मैच हुआ था। सो, अब तक तो हम लोग ये चीज, सारे चीज़ क्लियर हो चुके हैं डिटेल्स में, ठीक है, option pricing के बारे में। तो अब आज हम बात करते हैं कि Option greeks के बारे में, ठीक है। तो Option greeks आज हम बात करेंगे कि ये जो Option greeks होता है एक्चुअली क्या होता है, delta, gamma, vega, theta, rho, ये सारे क्या होते हैं, कैसे कैलकुलेट होता है। मैं जितना हो सकता है उतना सिंपलेस्ट वे में आपको समझाऊंगा, आप समझने के लिए कोशिश कीजिए। बहुत ही सिंपल है ये, इसमें कुछ भी डिफिकल्ट चीज़ नहीं है, मैंने आपको बहुत इजी तरीके से समझाऊंगा। और फिर जाके हम ये देखेंगे कि option chain यहाँ पे जाके हम थोड़ा एग्जाम्पल लेके वो भी देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद जो लास्ट वीडियो रहेगा उसमें फिर मैं ये बताऊंगा आपको ये जो Option greeks होता है ये सारे चीज हम python में कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। सो आज के लिए हम देखेंगे कि ये Option greeks क्या होता है और इसका क्या इंपैक्ट होता है option pricing के ऊपर, ठीक है। और ये आ, मतलब इसका जो डिटेल्स, इसका इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। सो हम जो पहला दिन डिस्कस किए थे, आपको अगर याद होगा, नहीं तो जाके पहला मेरा जो वीडियो वो देख लेना कि जो option PRICE है, ठीक है, बेसिकली आपका इंट्रिंसिक वैल्यू और टाइम वैल्यू को मिला के हुआ था option PRICE. और जो इंट्रिंसिक वैल्यू था वो था स्पॉट प्राइस, स्ट्राइक प्राइस, और टाइम वैल्यू था आपका time to expiry, volatility and rate of interest, ठीक है। ये जो पांच कंपोनेंट है इसको मिला के option PRICE हुआ था। और हम लोग जाके ये भी देखे थे कि ये सारे, ये जो ब्लैक स्कोल का, black-scholes-merton model का जो फॉर्मूला है उस हिसाब से हम option PRICE कैलकुलेट किए थे, राइट। अगर आप देखोगे यहाँ पे NSE की वेबसाइट में, ये भी आपका डिफरेंट डिफरेंट स्ट्राइक में ये ऊपर के इन द मनी हो गया और ये एट द मनी हो गया, क्योंकि अभी मेरा जो निफ्टी है वो सत्रह हज़ार eighty seventeen thousand eight fifty four चल रहा है। So that's that is why यहाँ पे seventeen thousand eight fifty is करीब करीब हो गया, ये हो गया एट द मनी, और जितना यहाँ तक जाऊंगा ये मेरा आउट ऑफ द मनी हो गया, जितना या ये जाऊंगा सत्रह हज़ार सत्रह हज़ार ये इन द मनी हो गया। ये सब चीज़ हम देख चुके थे। अब मैं क्या बोल रहा हूं कि ये जो मेरा OPTION PRICE है, ये OPTION PRICE इस कंपोनेंट्स को लेके हुआ है। सो मैथमेटिकली अगर आप सोचोगे इस कंपोनेंट्स में अगर कुछ चीज चेंज करता हूं, जैसे कि सपोज बाकी चीजों को मैं कांस्टेंट रखता हूं, रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरा कांस्टेंट रहेगा, वोलेटिलिटी कांस्टेंट रहेगा, टाइम टू एक्सपायरी चेंज नहीं होगा, स्ट्राइक प्राइस चेंज नहीं होगा, बट मैं स्पॉट प्राइस चेंज हो गया। अगर मेरा स्पॉट प्राइस चेंज हो गया, बाकी सारे चीज मेरा कांस्टेंट रहेगा, तो मेरा OPTION PRICE में चेंजेस होगा, उसको बोलते हैं एक greeks. So option price change होता है बिकॉज ऑफ चेंज इन कोई भी एक एस्पेक्ट, ठीक है, उसको बोलते हैं हम greeks. तो हम देखते हैं कि क्या चेंज यहां पे अगर चेंज करता हूं या यहां चेंज करता हूं या वोलेटिलिटी चेंज करता हूं या रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज होता है, उसके लिए जो OPTION PRICE चेंज होगा ना, उसको कौन सा greeks बोलते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल बता रहा हूं मैंने आपको, अगर मैंने स्पॉट प्राइस चेंज कर दिया तो मेरा OPTION PRICE चेंज हो गया, उसको बोलता हूं मैं डेल्टा, समझ रहे हो। अगर मैं वोलेटिलिटी चेंज कर दिया, मेरा OPTION PRICE चेंज हो जाएगा, उसको बोलता हूं मैं वेगा। तो ऐसा देखता हूं कि हर एक चीज का कंपोनेंट्स मैं क्या क्या चेंज करता हूं, इसका इंपैक्ट कैसे होता है OPTION PRICE के ऊपर, और उसको कौन सा greeks बोलते हैं। बेसिकली यही होता है आपका greeks, और कुछ नहीं है इसके ऊपर, बहुत ही सिंपल चीज है, ठीक है। सो पहला देखते हैं हम लोग का ये जो spot price, so spot price change अगर होता है तो बेसिकली मेरा OPTION PRICE भी चेंज हो जाएगा, उसको बोलता हूं मैं डेल्टा। चलो मैं एक एग्जाम्पल में, एग्जाम्पल के साथ आपको समझाने के लिए कोशिश करता हूं, ठीक है। सो पहले हम समझते हैं क्या डेल्टा, ठीक है। अब डेल्टा क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया कि मान के चलो अभी मेरा निफ्टी, अब, अब हम करते हैं सारे चीज निफ्टी के ऊपर। लेट्स से मेरा अंडरलाइंग जो एसेट है, ठीक है, ये हो गया मेरा निफ्टी, ये है, ये हो गया मेरा अंडरलाइंग एसेट निफ्टी, ठीक है। अभी जो मतलब निफ्टी फिफ्टी, अभी जो लेट्स से निफ्टी चल रहा है कितना, let's say take an example, अभी निफ्टी चल रहा है अठारह हजार, टेक एन एग्जाम्पल। अब जो निफ्टी चल रहा है कितना, अठारह हजार। अभी चलते हैं थोड़ा NSE की वेबसाइट में, सो अभी चल रहा है seventeen thousand eight fifty four. So simplicity के लिए मैंने इसको डाल दिया अठारह हजार, ठीक है। मान के चलो अभी मेरा निफ्टी चल रहा है कितना, अठारह हजार, ठीक है। मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं मार्केट से कि ये मार्केट बढ़ेगा, अभी बढ़ के कितना होगा, लेट टेक एन एग्जांपल ऑफ अठारह हजार एक सौ हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल के सिंप्लिसिटी के लिए मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। तो लेट से मान के चलो अभी कितना चला है एट द मनी, एट द मनी सत्रह हज़ार आठ सौ पचास, एक सौ चार। सो लेट से मैंने इसको हंड्रेड डाल रहा हूँ, ठीक है। ये मेरा कॉल प्राइस की बात कर रहा हूँ अभी। अब कितना है प्राइस? हंड्रेड। सो ये हो गया आपका एट द मनी, ये हो गया आपका कितना एट द मनी, ठीक है। क्योंकि मार्केट चल रहा है अभी अठारह हजार और मैंने क्या किया, मैं सोच रहा हूं कि ये मार्केट अभी बढ़ेगा, अठारह हजार सौ होगा, और इसलिए मैंने एक एट द मनी का कॉल option बाय करूंगा। सो मैं क्या करूंगा, मैंने करूंगा बाय कॉल option, क्योंकि मार्केट बढ़ेगा तभी तो मैं अट-, तभी तो मैं खरीदूंगा ना, कॉल option बाय करूंगा। सो लेट से मैंने कॉल option बाय किया और ये मेरा एक, अ, मतलब कितना प्राइस है, हंड्रेड, हंड्रेड रुपीज है। अब मैंने निफ्टी का कितना यूनिट है, फिफ्टी है। सो दिस इनटू एक लॉट का फिफ्टी है, फिफ्टी यूनिट। लेट से मान के चलो मैंने दस लॉट लिया हूं एग्जाम्पल। सो मैंने कितना इन्वेस्ट किया हूं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए, पचास हजार मैंने इन्वेस्ट किया हूं। आप समझ रहे हो, ठीक है। अब लेट से मान के चलो कि यहां पे सच में ये निफ्टी जो है ना अभी अठारह हजार एक सौ हो गया, तो मेरा अब कितना प्रॉफिट होगा कैसे पता चलेगा? आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? मैं ये बोलने के लिए कोशिश कर रहा हूं, लेट से आपका ये प्रेडिक्शन है कि मार्केट अठारह हजार, मार्केट एटलीस्ट सौ पॉइंट अभी बढ़ेगा, इसलिए आप क्या किए कि आप एक एट द मनी का कॉल option जो है हंड्रेड रुपीज का था, आप एक, एक लट खरीदे, सॉरी दस लट खरीदे, दस एक लट का दाम था, सो दस लट खरीदे आप। सो बेसिकली आप पचास हजार आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर दिए लेट से, ठीक है। अब मैंने मान के चलो ये हो गया और सच में मार्केट अभी अठारह हजार सौ हो गया, सो आपका कितना प्रॉफिट होगा आपको कैसे पता चलेगा ना? आपका प्रॉफिट होगा पता है कितना? आपका प्रॉफिट होगा पच्चीस हजार। क्यों होगा पता है? क्योंकि एट द मनी में डेल्टा होता है पॉइंट फाइव। आप बोलोगे वो डेल्टा क्या है, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। एट द मनी में डेल, डेल्टा होता है पॉइंट फाइव और आप जैसे इन द मनी जाओगे ना, so basically it will be कितना होगा, ये हो जाए आपका वन, और जैसे आउट ऑफ द मनी जाओगे ये हो जाएगा आपका कितना, जीरो, ठीक है। सो डेल्टा बेसिकली क्या होता है, नहीं वन टू जीरो में वेरी होता है। So deep in the money आप जाओगे तो वन होगा, एट द मनी में जीरो पॉइंट फाइव और इसमें हो जाएगा कितना, जीरो। सो इसका मतलब क्या है कि एवरी हंड्रेड यूनिट चेंज in the price. मैं every hundred unit change in the underlying price, मतलब अंडरलाइंग एसेट निफ्टी का 100 यूनिट चेंज होगा तो मेरा प्राइस में कितना फर्क पड़ेगा, वो होता है मेरा डेल्टा। यहाँ पे कितना होगा ना, यहाँ पे हो जाएगा मेरा डेल्टा एक्चुअली कितना हो जाएगा ना, डेल्टा हो जाएगा 100, यहाँ पे 100 यूनिट चेंज हुआ, सो 100 इंटू ये 0.5, सो बेसिकली आपका 50 रुपी चेंज हो जाएगा। सो ये जो प्राइस हो जाएगा ना, ये हो जाएगा आपका 150, ठीक है। क्यों वन, क्यों 150 हो जाएगा ना, क्योंकि आपका डेल्टा 0.5 है। सो डेल्टा 0.5 का मतलब क्या है कि अगर मार्केट 100 पॉइंट मूव हुआ तो आपका जो प्राइस है ना वो 50 रुपीज बढ़ जाएगा। तो अगर यहाँ पे 50 रुपीज बढ़ जाएगा, सो 150 इंटू 50 का है आपका लॉट, आप 10 लॉट खरीदे हो का कितना हो जाएगा 75,000, राइट। तो डिफरेंस कितना हुआ 75,000 माइनस 50,000, आपका 25,000 का प्रॉफिट हो जाएगा। ये जो 25,000 का प्रॉफिट हुआ किस लिए हुआ, क्योंकि डेल्टा के लिए हुआ। सो डेल्टा का मतलब क्या हो गया कि आप अगर यहां पे देखोगे, जो मैंने आपको बताया था, ये जो स्पॉट प्राइस 18,000 था, ये 18,100 हुआ ना, सो 100 यूनिट चेंज हो गया, ये स्पॉट प्राइस चेंज हो गया, इसलिए मेरा जो option प्राइस चेंज हुआ, जो 100 था वो 150 हो गया, उसको बोलते हैं हम delta. So my change in option price due to change in my spot price और the underlying asset, that is called delta. अब समझ में आया डेल्टा क्या होता है? ये होता है डेल्टा ना, change in my option price 100 to 150 हो गया due to change in my underlying asset, 100 to 18,000 to 18,001 हो गया, तो इस, इसलिए जो चेंज हुआ इसको बोलते हैं हम डेल्टा, ठीक है। अब हम समझते हैं कि डीप इन द मनी, जैसे कि सपोज यहाँ पे 18,000 हो गया, अगर मान के चलो डीप इन द मनी कितना हो गया, यहाँ पे हो गया आपका 17,000। 17,000 में क्या होगा, आपका डेल्टा होगा जीरो वन, क्योंकि ये डीप इन द मनी है, ठीक है। और यहाँ पे 19,000 अगर जाओगे 19,000, सो आपका डेल्टा हो जाएगा कितना, जीरो। अगर यहाँ पे 17,000 है, सो ये जो 100 रुपीज का कॉल आपको मिल, मिल रहा है एट द मनी में, यह आपका हो गया कितना ना, डीप इन द मनी। ये डीप इन द मनी का जो है ये option प्राइस जो आपको 100 में मिल रहा है, ये डीप इन द मनी आपको मिल जाएगा करीब करीब 1000 में। आप अगर देखोगे option chain NSE के वेबसाइट में जाके, अब देखो अब, अब मार्केट कितना चल रहा है कि 17,854, सो 18,000 is basically seventeen thousand, 17,850 is actually your at the money. आप अगर 1000 पॉइंट मूव कर दोगे, सो व्हिच इज 16,850, सो 16,850 का जो प्राइस एक्चुअली है वो सिक्स, सिक्स फोर्टी है, सो करीब करीब 1000 रुपीज। मैंने एग्जाम्पल के लिए वो 16,850 का जो है, सिक्सटीन हंड्रेड एट, 16,800 का जो है वो थाउजेंड रुपीज़ का है। सो फॉर एग्जाम्पल सिंप्लिसिटी मैं यहाँ पे थाउजेंड रुपीज़ लिख दिया। सो बेसिकली मैं, मेरा कहने का मतलब ये है कि आप जब एट द मनी खरीदते हो, जो प्राइस मिलता है, जब आप डीप इन द मनी चले जाते हो, वो प्राइस आपका बढ़ जाता है। क्योंकि उसका रीजन आपको मैंने बताया था, क्योंकि आपका जो इंट्रिंसिक वैल्यू है ना, वो बहुत बढ़ जाएगा। जब जब आपका इंट्रिंसिक वैल्यू बढ़ जाएगा ऑब्वियसली आपका जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा। So deep in the money में आपका यहाँ पे वन थाउजेंड मिलेगा। तो सेम है अगर थाउजेंड पॉइंट यहाँ पे आप आउट ऑफ द मनी चले जाओगे तो ये आपका जो है, हो सकता है कि आपको दस रुपये में मिल जाए, राइट। सो ये एग्जाम्पल बता रहा हूँ। सो बेसिकली मैंने कहने का मतलब ये है कि आप, आप अगर डीप इन द मनी का लेट से अभी मार्केट चल रहा है एटीन थाउजेंड एग्जाम्पल के लिए, अब ये आप क्या कर रहे हो कि डीप इन द मनी खरीद रहे हो, option कॉल option बाय कर रहे हो। सो आप पे कह रहे हो कितना, हजार। सो बेसिकली वन थाउजेंड इंटू फिफ्टी इंटू दस लॉट ले रहे हो। So basically you are putting five lakh rupees, ठीक है। This is my first example, this is my second example, you have to understand this, ठीक है। ये मेरा थर्ड एग्जाम्पल, सो उस हिसाब से समझते हैं, ठीक है। सो पहला एग्जाम्पल आप क्लियर हो कि अगर मैंने एक at the money option buy किया हूं, सेकेंड एग्जाम्पल में मैंने एक deep in the money option buy किया हूं कॉल option, और थर्ड एग्जाम्पल में मैंने एक deep, deep out of the money option buy करूंगा, ठीक है। तीन एग्जाम्पल है। सो पहला जो option था, पहला जो एग्जाम्पल था वो मेरा एटीएम option मैंने बाय किया, उसके लिए मैंने पच्चीस हजार का प्रॉफिट मिला, ठीक है। अब लेट से मैंने क्या करूंगा कि लेट से एक डीप इन द option का जो deep in the money option है, ठीक है, उसको बाय करूंगा। सो उसके लिए मैंने कितना दस लड़ के लिए कितना पेमेंट करना पड़ेगा, फाइव लाख रुपीज। अगर मान के चलो मार्केट अभी सौ पॉइंट मूवमेंट हुआ, कितना अठारह हजार सौ हुआ, तो क्या होगा, यहां पे जो हजार रुपया था ना, ये बढ़ के कितना हो जाएगा पता है, ये बढ़ के आपको हो जाएगा ना वन इंटू हंड्रेड, बेसिकली कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ग्यारह सौ। So this is this hundred rupee change हो जाएगा। सो ये हो जाएगा आपको ग्यारह सौ में, क्योंकि जब यहाँ पे हंड्रेड रुपीज बढ़ के वन फिफ्टी हो रहा था, फिफ्टी रुपीज बढ़ रहा था, यहाँ पे थाउजेंड रुपीज में हंड्रेड रुपीज बढ़ेगा बेसिकली। सो यह आपका ग्यारह सौ हो जाएगा। अगर ग्यारह सौ हो गया, so this into your fifty into ten lot, से ये हो गया आपका कितना, बेसिकली पाँच लाख माइनस पाँच लाख पचास, so which is coming around फिफ्टी थाउजेंड का, sorry what I am doing, so this minus this, so यहाँ पे आपको प्रॉफिट हो जाएगा फिफ्टी थाउजेंड का प्रॉफिट। सो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप एट द मनी में डेल्टा का फायदा ज्यादा नहीं ले पा रहे हो, but deep in the money में या इन द मनी में आप डेल्टा का फायदा ज्यादा ले रहे हो, क्योंकि आपका डेल्टा जितना इन द मनी टुवर्ड्स जाएगा उतना it will be towards one, समझ रहे हो? सो दिस इज वाई अगर आप option बाय करना चाहते हो, ठीक है, अब अगर आप option बायर हो और आप डेल्टा का बेनिफिट लेना चाहते हो और, और you are sure about the market trend, आपको श्योर पता है कि मार्केट ऊपर जाएगा, सो बेसिकली आप क्या करो कि डीप इन द मनी या इन द मनी का option बाय करो, उस हिसाब से आप डेल्टा का बेनिफिट्स ज्यादा ले सकते हो। सिमिलरली अगर हम आउट ऑफ द मनी की बात करेंगे तो यहाँ पे डेल्टा का कुछ इंपैक्ट है ही नहीं मेरा option PRICE में। मतलब मेरा यहाँ पे लेट से मैं एक deep out of, out of the money जो नाइनटीन थाउजेंड का कॉल option जो मैं बाय करूंगा टेन रुपीज दे के, अगर मैं यहाँ पे अठारह हजार सौ हुआ, मार्केट सौ पॉइंट मूवमेंट हुआ, मेरा जो प्राइस है ना, इस प्राइस में कुछ भी चेंजेस होगा नहीं। सो बेसिकली यहाँ पे मैंने कितना दे रहा हूँ, ten into fifty into ten, so that is what I am, I am putting only five thousand rupees for ten lots. But अगर मेरा यहाँ पे अठारह हजार सौ भी हो गया, मार्केट बढ़ गया, मेरा यहाँ पे कुछ भी प्राइस में चेंजेस नहीं होगा क्योंकि मेरा डेल्टा इधर जीरो है। सो बेसिकली मेरा डेल्टा जीरो इंटू मेरा हंड्रेड पॉइंट मूवमेंट हुआ, कितना हुआ जीरो, सो मेरा प्राइस भी उतना ही रहेगा, बेसिकली वही रहेगा। सो बेसिकली ये प्राइस कितना हो जाएगा मेरा, सो प्राइस टेन भी था वही भी टेन रहेगा, सो मेरा यहाँ पे भी बेसिकली उतना ही होगा, सो मेरा कुछ प्रॉफिट बनेगा नहीं। आप समझ रहे हो मैं क्या बोलने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। सो बेसिकली अगर if you are a option buyer and you want to take an advantage of delta, then and you are sure shot about your direction कि मार्केट लेट्स से बढ़ेगा and you are sure about that, then go for in the money और डीप इन द मनी। वहां आप क्या करोगे कि डेल्टा का ज्यादा बेनिफिट ले सकते हो। अगर आप आउट ऑफ द मनी में जाओगे, even though you are putting small amount, but then you are not making an advantage of delta. अब समझ में आ गया डेल्टा का गेम कहाँ होता है। सो डेल्टा मतलब ये होता है कि option PRICE जो चेंज होता है, option, option का प्राइस में जो चेंज होता है वो अंडरलाइंग एसेट के लिए जो अगर होगा वो होता है मेरा delta. Change in the option price due to change in my underlying asset, वो हो गया मेरा डेल्टा। ठीक है, अब हम बा-, बात करते हैं गामा के बारे में।
गामा क्या होता है ना, जो डेल्टा चेंज हुआ ना, जो डेल्टा चेंज होगा, rate in change in delta, वो होगा गामा। अब अभी समझाता हूं इसको क्या होता है। अब चलते हैं सेम एग्जांपल, ठीक है। अब निफ्टी कितना चल रहा है, निफ्टी चल रहा है कितना, अठारह हजार, ठीक है। मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूं मार्केट will be अठारह हजार सौ, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि अभी कॉल option बाय कर लिया हंड्रेड रुपीज में, ठीक है। अब मेरा हंड्रेड यहाँ पे कितना था, ये, ये अगर एट द मनी होगा, so this is my at the money, so at the money में मेरा, अ, डेल्टा कितना है जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। और मैंने यहाँ पे कितना दे के खरीदा हूँ, this hundred into fifty into ten lot लिया हूँ, so this will be my investment. अब समझ में आ गया, यहाँ तक समझ में थे। अब मैं क्या बोल रहा हूँ, जब लेट से यहाँ पे जब आप मार्केट अठारह हजार चल रहा है, ठीक है, अब आप बोल रहे हो कि ये अठारह हजार सौ मार्केट जाएगा, ठीक है। अब मैं ये खरीदा, अब मैंने क्या किया कि सपोज मार्केट अठारह हजार सौ तक गया तो आपका प्रॉफिट कितना होगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, आपको मैंने बताया था, that is because of zero point five और डेल्टा। अब मैं बोल रहा हूं जब मार्केट अठारह हजार चल रहा था, मेरा एट द मनी option में यहां पे प्राइस था हंड्रेड, कॉल option का प्राइस, ठीक है। तो ये अठारह हजार सौ उस टाइम में क्या होगा इसके लिए, out of the money. So जब आउट ऑफ द मनी होगा, इसका डेल्टा कितना होगा उस टाइम में, लेट्स से उससे कम होगा, जीरो पॉइंट फाइव से कम होगा, क्योंकि जितना आउट ऑफ द मनी में जाओगे उतना it will be close to zero. So यहां पे लेट से मान के चलो जीरो पॉइंट फोर, ठीक है, समझ गए। अब क्या है कि लेट से ये था सिचुएशन, अब क्या है कि सच में लेट से मार्केट अभी अठारह हजार सौ हो गया। अब जैसे अठारह हजार सौ हो जाएगा आपका प्रॉफिट पच्चीस हजार निकल जाएगा, वो, वो तो आपको पता है। बट ये जो जैसे ये हो जाएगा अठारह हजार सौ ना, तब जैसे ये अठारह हजार सौ हो जाएगा अभी मार्केट, ये जो डेल्टा है, अब डेल्टा कितना हो जाएगा, अब डेल्टा जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा ना, क्योंकि तब तो ये चेंज हो गया, एट द मनी हो जाएगा। जब आप मार्केट अठारह हजार था उस टाइम में ये था आपका आउट ऑफ द मनी, इसलिए आपका डेल्टा था जीरो पॉइंट फोर। अब जैसे मार्केट चेंज हो गया, अठारह हजार हो गया, ये डेल्टा अभी चेंज हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर से जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, क्योंकि ये एट द मनी हो जाएगा। जैसे ये मार्केट अठारह हजार एक सौ हो जाएगा, option चेन में जितने सारे रहेंगे सबका प्राइस चेंज हो जाएगा।
समझ रहे हो? सो, ये जो चेंजेस है, अब पहले था 0.4, अभी हो गया 0.5, ये जो डिफरेंस है 0.1, ये हो गया आपका, या 10 रुपया जो है ये हो गया आपका क्या, gamma. This is called gamma. So gamma का मतलब क्या है कि change in delta, change in delta is called gamma, समझ रहे हो? So change in the option price due to change in my underlying asset is called delta and change in delta is called gamma. इतना समझ में आ गया आपको? सो ये डेल्टा हो गया और गामा हो गया, ठीक है। अब हम देखते हैं क्या, Theta. सो Theta क्या होता है? So theta is basically your component जो होता है वो होता है आपका टाइम टू एक्सपायरी, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है सेलर के लिए, ये तो बायर के लिए मैंने बोल दिया, option बायर के लिए डेल्टा काम करता है। ये Theta जो है बेसिकली इसका, इसका क्या है कि ये टाइम टू एक्सपायरी, ठीक है। ये time to expiry, time to expiry मतलब क्या है कि लेट्स से ये निफ्टी का सेम एग्जाम्पल है, ठीक है। आप बोल रहे हो कि जो एट द मनी option है, ठीक है, ये जो एट द मनी option है, मार्केट चल रहा है अभी 18,000, ठीक है। अब आप क्या है यहाँ पे 18,000, यहाँ पे प्राइस कितना है 100। आप क्या किए हैं कि सो आप कॉल option जो है बाय किए हो बिकॉज आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि market will be move upward होगा, 18,100 बढ़ेगा, ठीक है। आप अब बाय कर दिए हो, ठीक है। अब 100 इंटू फिफ्टी इंटू टेन, ठीक है, ये 50,000 दे के आप बाय किए हो। अब लेट से टेक एन एग्जाम्पल, ये आपका हो गया कितना, ये, ये लेट से ये फ्राइडे को लेट से आप फ्राइडे को लेट से ये था, ये फ्राइडे को आप बाय किए हो, actually today is Friday, so Friday को यही था, सो फ्राइडे को आप बाय किए हो, एग्जाम्पल बता रहा हूँ आपको, ठीक है। अब क्या हुआ कि लेट से मंडे मार्केट ओपन हुआ, ठीक है, ये मंडे भी वही सेम 18,000 रहा, ठीक है। ट्यूसडे को भी सेम 18,000 हुआ, ठीक है। ये फ्राइडे, ये हो गया आपका मंडे, ये हो गया आपका ट्यूसडे, और ये हो गया आपका वेनेसडे, ये हो गया आपका थर्सडे, ठीक है। So this is your expiry. ये आपको पता है कि ये थर्सडे जो है ये एक्सपायरी है, ये वीकली एक्सपायरी, क्योंकि ये निफ्टी है, ठीक है। अब मैं क्या बोलने के लिए कोशिश कर रहा हूं, आप तो अगर आप option बायर हो, ठीक है, और आपको पता है कि मार्केट मूव नहीं होगा, आपको पता है कि मार्केट मूव नहीं होगा, तो you should not buy the option, क्योंकि आपका जो Theta है ना, इसको बोलते हैं कि Theta गेन। Theta गेन का मतलब क्या होता है कि ये आप जो टाइम टू एक्सपायरी है वो कम होता जाएगा। मतलब फ्राइडे को आपका ये जो प्राइस था ये धीरे धीरे यहाँ पे ये 80, यहाँ पे मे बी 50, यहाँ पे 20, ठीक है, यहाँ पे 20, और हो सकता है कि थर्सडे को जाके स्टेट जीरो हो सकता है। मतलब आप option बाय, आपको option नहीं बाय करना चाहिए। आपको अगर लग रहा है कि मार्केट साइड वाइज रहेगा, इसका मतलब अगर मार्केट कुछ भी मूवमेंट नहीं हुआ फिर भी option का प्राइस कम होता जाएगा, क्योंकि इसका जो टाइम वैल्यू वो कम हो रहा है, टाइम टू एक्सपायरी जो है वो कम होता जा रहा है। आप समझ रहे हो? आप बोल रहे हो कि मैं एक option बाय हूं, मैंने आप मैं अठारह हजार में खरीदा हूं, इतना पचास हजार दे के, बट अगर मंडे को सेम अठारह हजार रहा बट आपका option PRICE कम हो जाएगा, 80 हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि आपका टाइम वैल्यू के लिए, टाइम टू एक्सपायरी के लिए, ठीक है, ये हो जाएगा आपका 80 into fifty into ten. So basically आपका दस हजार का नुकसान हो जाएगा। आप तो सोचोगे यार अठारह हजार में मैं खरीदा था, मार्केट तो वही अठारह हजार है, फिर भी मेरा दस हजार का नुकसान क्यों हुआ? क्योंकि ये Theta डीके के लिए, आप समझ रहे हो, ये Theta डीके के लिए ये हो रहा है। सो, अगर मार्केट बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं हुआ तो ये क्या होगा, ये जाके, ये जाके पूरा जीरो भी हो सकता है। सो, इसको बोलते हैं हम Theta, Theta डीके। तो इसका मतलब जो Theta डीके है बेसिकली option सेलर को बेनिफिट देता है, क्योंकि अगर आप option सेल करते हो, ठीक है, और मार्केट साइड वाइज रहता है तो आपका जो option PRICE ना वो जाके सीधा जीरो हो जाएगा। सो बेसिकली अगर हम बैक टू this one, अगर बाकी सब कांस्टेंट रहता है, ये टाइम टू एक्सपायरी चेंज होगा, उसके लिए OPTION PRICE भी चेंज हो जाएगा, उसको बोलते हैं हम Theta. अब समझ में आया Theta क्या होता है? सो डेल्टा हो गया, गामा होगा, ये हो गया आपका Theta. सो Theta का मतलब ये हो गया क्या कि बाकी चीज अगर सेम रहेगा, अगर मेरा टाइम टू एक्सपायरी चेंज हो जाएगा, मेरा OPTION PRICE में भी चेंज हो जाएगा। जैसे जैसे हम लोग क्लोज टू एक्सपायरी होंगे, मेरा OPTION PRICE, option का जो प्राइस है वो कम होता जाएगा, ठीक है, उसको बोलते हैं हम Theta या Theta डीके, ठीक है। अब हो गया Theta. अब हम आल-, अब हम चलते हैं Vega. सो Vega का मतलब क्या है? Vega का मतलब होता है OPTION PRICE चेंज होगा due to change in volatility, ठीक है, वोलाटिलिटी। अब वोलाटिलिटी जो है, पहले मैंने आपको ये बताया था, वोलाटिलिटी जो होता है, एक होता है हिस्टोरिकल वोलाटिलिटी, एक होता है इंप्लाइड वोलाटिलिटी और, और फॉरवर्ड वोलाटिलिटी। जब हम OPTION PRICE कैलकुलेट किए थे लास्ट टाइम, आपको अगर याद होगा, सो मैंने आपको बताया था ये जो वोलाटिलिटी है हम लोग लिए थे इंप्लाइड वोलाटिलिटी, जो यहाँ पे NSE के वेबसाइट में है। आप अगर कोई भी स्ट्राइक लेते हो, हर किसी का यहाँ पे आईवी और इंप्लाइड वोलाटिलिटी दिया हुआ है, यू सी इंप्लाइड वोलाटिलिटी दिया हुआ है, उस हिसाब से हम कैलकुलेट किए थे, ठीक है। तो इसका मतलब अगर OPTION PRICE चेंज होता है due to change in volatility, उसको हम बोलते हैं क्या, Vega. सो जितना वोलाटिलिटी बढ़ेगा मार्केट में, उतना कॉल option का प्राइस बढ़ेगा, और जितना वोलाटिलिटी कम होगा उतना कॉल option का प्राइस कम होगा। सो ये हो गया आपका Vega. लेट्स से कि सेम एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि लेट्स से आप एक एटीएम, अभी मार्केट चल रहा है 18,000, ठीक है। अब 18,000 में आप लेट्स से हंड्रेड रुपीज आप खरीद रहे हो, सो बेसिकली hundred into fifty into ten आप ये खरीद, खरीद रहे हो। लेट्स से बाकी सब कांस्टेंट है, आपका टाइम टू एक्सपायरी वही सेम फ्राइडे को लिए हो, ठीक है। लेट्स से आप फ्राइडे की बात कर रहे हो, फ्राइडे, फ्राइडे के ही दिन आप ये लेके बैठे हो, टाइम टू एक्सपायरी चेंज नहीं हो रहा है, आपका वही सेम 18,000 भी है, बट लेट्स से आपका आईवी यहाँ पे चेंज हो गया। लेट्स से यहाँ पे, लेट्स से आपका आईवी यहाँ पे 13% था, लेट्स से यहाँ पे आईवी आपका था कितना, 13%, अब कितना है आईवी यहाँ पे, 17,850 का आईवी कितना है यहाँ पे, 9.52, सो लेट्स से 10%, ठीक है, लेट्स से 10% था। सपोज लेट्स से मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, आप तो option बायर हो, आप बाय करके बैठे हो, आपको लग रहा है कि हो सकता है कि ये बढ़ेगा। इवन दो आपका, इवन दो आपका प्राइस चेंज नहीं होगा, बट अगर आपका इंप्लाइड वोलेटिलिटी चेंज होएगा, या यहाँ लेट से यहाँ पे 10 से 13% हो गया, इंप्लाइड वोलेटिलिटी बढ़ गया, सडनली आपका जो OPTION PRICE 100 में था ना, ये सडनली आपका 120 हो जाएगा, ठीक है। सो आपको कितना प्रॉफिट हो जाएगा, दिस इंटू फिफ्टी इंटू टेन, आपको अभी 10,000 का प्रॉफिट हो जाएगा। ये जो 10,000 का प्रॉफिट हुआ बिकॉज यहाँ पे आपका इंप्लाइड वोलेटिलिटी चेंज हो गया। सो अगर आप एक option बायर हो, आप इंप्लाइड वोलेटिलिटी का फायदा उठा सकते हो, इवन दो आपका OPTION PRICE चेंज नहीं हो रहा है। If your implied volatility increase, then your price also increase, so you can make a benefit out of it. आप समझ रहे हो? सो ये option बायर के लिए काम करता है volatility mostly, but again it depend upon कि आपका मतलब एनालिसिस क्या कह रहा है, आपका प्रेडिक्शन क्या है, आपका सेटअप क्या है, उस हिसाब डिसीजन लोगे। ऐसा नहीं कि स्ट्रेटली आप, आप लेट से ऐसा नहीं कि स्ट्रेटली आप बैठे हो सीधा, मतलब वो ये रिवर्स वे में भी काम हो सकता है। अगर, अगर आपका ये रिवर्स हो गया, जैसे कि आपका वोलेटिलिटी कम हो जाएगा, सो ऑब्वियसली ये भी कम हो जाएगा। So it depends upon your setup, it depends upon your analysis, you will take a decision. But I am saying in a general term क्या होता है कि if there is no changes, everything is constant. अगर आपका वोलेटिलिटी बढ़ जाएगा, आपका कॉल OPTION PRICE भी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो उस हिसाब से अब ये हो गया आपका वेगा, ठीक है। इस, इसके बाद आप हम आते हैं, ये हो गया delta, gamma, theta, vega and rho. Rho का मतलब क्या होता है कि अब बचा क्या यहाँ पे, यहाँ पे हो गया आपका टाइम टू एक्सपायरी, वोलेटिलिटी, अभी आया रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये स्पॉट प्राइस भी हो गया, अभी आया क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट। सो ये हो गया आपका इंटरेस्ट रेट, ठीक है, ये हो गया आपका इंटरेस्ट रेट। जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था, ये option chain में NSE के वेबसाइट में ये रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना रहा है, ten percent, ten percent rate of interest ले रहा है, ठीक है। लेट से मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, लेट से मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाएगा, मेरा OPTION PRICE भी बढ़ जाएगा, ठीक है। सो कॉल OPTION PRICE बढ़ जाएगा। सो यहाँ पे सेम एग्जांपल मैं अगर यहाँ पे बताऊंगा आपको, ये सेम दिन में अगर मेरा यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरा था कितना 10, ठीक है। अब अगर मैंने मार्केट वही 18,000 भी है, बट मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया, ये 10 टू हो गया मेरा 11%, ये मेरा जो प्राइस है वो 100 टू 115 भी हो सकता है, ये हंड्रेड, 115 हो जाएगा, हो सकता है नहीं हो जाएगा, क्योंकि ये आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जैसे चेंज हो जाएगा ये चेंज हो जाएगा। बट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये option के लिए ज़्यादा इंपैक्ट नहीं होगा, क्योंकि ये एक ही दिन में इतना जल्दी रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज नहीं होता है, क्योंकि हम लोग जनरली टेन इयर्स गवर्नमेंट बोर्ड को रेट ऑफ इंटरेस्ट लेते हैं। ये एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट हम उसको फिक्स करते हैं, एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट लेते हैं। सो ये अप, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट इतना चेंजेस नहीं होता है, इसलिए हम option के ऊपर इसका इंपैक्ट ज़्यादा नहीं है। But I am saying ना हाइपोथेटिकली अगर ऐसा चेंज हुआ तो डेफिनेटली मेरा OPTION PRICE भी बढ़ जाएगा। आप समझ रहे हो? सो option के लिए इंटरेस्ट इतना अभी मैटर नहीं करेगा, बट दूसरा इंस्ट्रूमेंट के लिए ये मैटर करता है इन द सेंस अगर कोई लॉन्ग टर्म होता है, बट ये एक वीकली एक्सपायरी option है तो इसके लिए निफ्टी के लिए ज़्यादा इंपैक्ट नहीं होता है। बट आई एम टेलिंग कि अगर इंटरेस्ट रेट से चेंज हुआ, अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, मेरा कॉल OPTION PRICE भी बढ़ जाएगा, ठीक है। सो ये हो गया आपका सारे greeks, डेल्टा समझ गए, गामा समझ गए, Theta समझ गए, Vega एंड रो, ठीक है। So this, these are all Greeks अब option. मेरा अगर इफ यू आस्क मी, मैं जितना हो सकता है सिंपलेस्ट वे में आपको समझाने के लिए कोशिश किया हूं। I hope you like this video. और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे ये सारे जो चीज़ है इसको हम python में कैसे कैलकुलेट करते हैं। जैसे कि जो पहला वीडियो था हम लोग डिटेल्स में समझाए थे चीज़ों को option के बारे में। जो सेकंड वीडियो था हम क्या किए थे कि python में उसको सीखे थे, कोडिंग कैसे किए थे। अब ये सारे चीज़ को अब अगर ये जितना सारे चीज़ है इसको हम क्या करेंगे कि कैलकुलेट करेंगे python के थ्रू, ठीक है। और यहाँ अगर if you go to your Zerodha, last time जो Zerodha black and scholes option pricing formula है, यहाँ पे भी आपको दे देता है कि गामा क्या होता है, Theta क्या होता है, कॉल रो कितना होगा और Vega कितना होगा, ठीक है। और हम क्या करेंगे कि जो python में कैलकुलेट करेंगे और यहाँ पे आके हम इसको चेक करेंगे, वो भी एग्जैक्टली मैच होगा, ठीक है। सो जैसे हम black-scholes-merton model को python में सीखे थे, ऐसे हम ये सारे greeks को python में भी सीखेंगे। बट बिफोर दैट मैं सोचा कि चलो इसको एक, आ, फंडामेंटली समझ लेते हैं चीज़ों को। So this is what it is all Greeks. I hope you like this videos. Thank you so much, uh, for watching this. I hope कि आप पूरा अच्छे तरह समझ गए होंगे और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Uh, please like my videos and subscribe my channel. Um, जैसे मैंने आपको बताया था कि I will make the simplest way of understanding things. जितना हो सकता है फाइनेंशियल वर्ल्ड में जो जो टर्म है उसको मैंने बहुत सारे सिंपलेस्ट वे में सम-, समझने के लिए कोशिश करेंगे। मेरा जितने सारे वीडियो रहेंगे उसमें, ठीक है। Thank you so much for watching this guys, thank you.